Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स देखिए, आज हम कपड़े के छोटे से टुकड़े से बनाने वाले हैं कुछ यूनिक सा और बहुत ही एकदम न्यू ट्रिक के साथ में। तो देखिए, ये मैंने कपड़ा लिया है, उसको मैंने पहले ही फोम सीट और एक लाइनिंग लगा के पहले ही इसको चारों तरफ से सील लिया है और अब इसमें बीच में से भी मैं इसको क्विल्ट करूँगी। और क्या है, जो लाइनिंग है ये मेरे पास जो है अस्तर वाला कपड़ा पड़ा हुआ था वो मैंने यूज़ किया है, इसीलिए मैं इसमें दूसरा कपड़ा भी यूज़ करूँगी। तो इसके मेज़रमेंट है fifteen and half inch and twelve and half inch. तो देखिए, छोटा सा ही टुकड़ा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। आपके पास बचे हुए पड़े रहते हैं तो आप उनको फेंकिए नहीं बिल्कुल भी, उसका बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल कीजिए। तो ये देखिए, फोल्ड करके ये मैंने और यहाँ पे थ्री इंच में मार्क किया है। थ्री इंच में मार्क करने के बाद यहाँ पे मैंने साइड से इसको लिया है थ्री पॉइंट एट इंच और यहाँ से इसको राउंड शेप दे दी। तो इस तरीके से आपको राउंड शेप दे के इसको कट कर लेना है। देखिए, इस तरीके से कट करना है और इसको सीधा कर लीजिए। अब सीधा करने के बाद जो दूसरा पीस हमने लिया है कपड़े का, तो वो हमें लेना है। आप इसको, अगर आपके पास छोटे-छोटे पीस हैं तो उसको भी आप जॉइंट करके इसमें ले सकते हैं, क्योंकि अंदर की साइड आएगा तो जॉइंट वगैरह दिखेगा नहीं। तो इस तरीके से आप ले लीजिए और इस पर सिलाई लगा दीजिए चारों तरफ। बस थोड़ा सा हिस्सा आप कहीं से भी थोड़ा सा पार्ट छोड़ दीजिए, दो से तीन से चार इंच का, तीन इंच तक का छोड़ सकते हैं ताकि आप इसको पलट के सीधा कर सके। बाकी आप चारों तरफ इस पर सिलाई लगा दीजिए। देखिए, कुछ इस तरीके से आपको चारों तरफ सिलाई लगा के थोड़ा सा पार्ट छोड़ देना है। ये मैंने थोड़ा सा छोटा सा पार्ट छोड़ दिया है, बाकी जो एक्स्ट्रा हमारा कपड़ा आ रहा है उसको हम कट कर देंगे। तो ये देखिए, ये मैंने कट कर लिया है और इसमें यहाँ से मैंने राउंड शेप में जो है उसमें नोचेस लगा दिए हैं। अब इसको हम पलट के सीधा कर लेते हैं। तो देखिए, इसको पलट के मैंने सीधा कर लिया है यहाँ से। और अब जो हमारा खुला हुआ पार्ट है उसको भी हम अंदर की साइड फोल्ड करके उस पर स्टिच लगा देंगे। अभी हम जो है टॉप स्टिच इस पे लगा देंगे चारों तरफ। तो इस तरीके से आप चारों तरफ सिलाई कर लीजिए।
फ्रेंड्स, बहुत ही काम आने वाली चीज़ यहाँ पे बनने वाली है और बहुत ही यूनिक, एकदम सिंपल, ज़्यादा कुछ आपको नहीं करना है, कुछ कट नहीं लगाने हैं, ज़्यादा स्टिचिंग भी नहीं है, एकदम सिंपल सी सिलाई है और आपका जो है आइटम तैयार हो जाएगा। और इस तरीके से देखिए इसको फोल्ड करके यहाँ से इसमें सिलाई लगा दीजिए सीधा। आप सीधा सिलाई लगाने के बाद इसको पलट के सीधा कर लीजिए। सीधा करके अब हम इसको बीच में से फोल्ड कर देंगे इस तरीके से और इसके दोनों तरफ आप सिलाई लगा दीजिए। ये देखिए इसी तरीके से अब आप दूसरी तरफ भी सिलाई लगा दीजिए। अब जो आपने राउंड शेप में कट किया था उसका यहाँ से फ्लैप बन जाएगा और फ्लैप बनाने के बाद यहाँ से आप क्या करोगे, यहाँ से बिल्कुल बीच में आप डेकोरेटिव बटन्स लगा सकते हैं। तो देखिए थ्री पॉकेट्स का आपका ये पर्स तैयार हो गया है। और इस तरीके से आप बीच में यहाँ से टिच बटन वगैरह लगा दीजिए, या आपके पास मैग्नेटिक बटन है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ऊपर मैंने डेकोरेटिव बटन लगा लिया है वाइट कलर में और इसमें अंदर मैंने लगाई हुई है, यहाँ से टिच बटन लगाया है। और देखिए आपकी थ्री पॉकेट्स तैयार है। आप इसमें मोबाइल, कार्ड्स और अपनी मनी वगैरह कुछ भी आप रख सकते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी हमारी और देखने में भी देखिए कितना सुंदर लग रहा है और बहुत ही इजीली बन के ये तैयार हो जाता है। आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और एकदम सीधी सिलाई है, कोई भी इसको बना सकता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स इसको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।